दोस्तों, जब हम ब्लाउज स्टिच करते हैं तो हम छोटी छोटी बहुत सारी गलतियाँ करते हैं और उस गलती की वजह से ब्लाउज में फिनिशिंग की, ब्लाउज में फिटिंग की और ब्लाउज में लुक की कमी होती है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों को अपने इस वीडियो में छोटी सी छोटी बारीकी जो हम ब्लाउज में सिलाई करते वक्त हम गलतियां करते हैं, वो क्या गलतियां करते हैं, मैं आप लोगों को पूरी डिटेल से बताऊंगा। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गणेश देवांगन और मेरे YouTube channel Rani tailor and designer में आप लोगों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, कई बार बिगनिंग स्टेज में हम टाइमिंग बचाने के लिए बहुत सारे गलतियां कर देते हैं ब्लाउज बनाने। तो फ्रेंड्स, वो गलती हम क्या करते हैं, मैं पूरी डिटेल के साथ आज आप लोगों को अपने इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, वैसे मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं अपने वीडियो के माध्यम से आपको ब्लाउज की छोटी से छोटी गलतियां और छोटी से छोटी परेशानियां का डिटेल मैं और सॉल्यूशन आप लोगों को बता सकूं। तो अगर आप मेरे वीडियो में नए हैं तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेवे और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे कि ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, एक बात का आप विशेष ध्यान रखेंगे, जब भी हम अस्तर वाला ब्लाउज बनाते हैं तो हमको नीचे कमर में, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर इस कमर में, इसके नीचे हमको सवा इंच का तैयार बेल्ट लगाना यानी कि पट्टी लगाना बहुत जरूरी है। अगर हम इसमें बेल्ट में पट्टी नहीं लगाएंगे नीचे कमर में तो ब्लाउज क्या होता है फ्रेंड्स, ये ये हमारा जो ब्लाउज है ये ये हमारा ऐसे पलट जाता है। आमतौर पे आप देखे होंगे कि बहुत से लोग जब ब्लाउज पहनते हैं तो ये पोर्शन पलट जाता है या ये पोर्शन ऊपर चढ़ जाता है। तो इसका मुख्य कारण ये होता है कि हम इसके नीचे पट्टी नहीं लगाते हैं। तो आप ध्यान रखेंगे कि जब भी अस्तर वाला ब्लाउज बनाएं तो आप नीचे में ये पट्टी जरूर लगाएं, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। और फ्रेंड्स, एक बात और देखता हूं मैं, कुछ लोग अस्तर में और ये कपड़े में इसको यहाँ पर से कवर अप कर लेते हैं, यानी कि इसको पलटी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये भी गलती आप कभी ना करें। जब भी अगर आप अस्तर वाला ब्लाउज बनाते हैं, अगर आपको पलटी करना है तो ये क्रॉस को, ये योग पट्टी को आप डबल रखेंगे तभी पलटी करें, अन्यथा एक साथ हमको यहाँ पर इसको कमर पट्टी यानी कि ये वाले जो बेल्ट पट्टी है हमको लगाना है और इसमें हमको सिलाई नहीं लगाना है, इसमें हमको तुरपाई यानी कि हेम लगाना है। इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। फ्रेंड्स, ये जो छोटी छोटी चीजें होती है ब्लाउज में पहनते वक्त इसका जो लुक आता है ये बहुत अच्छा आता है, ब्लाउज पहनने में दिखने में बहुत फिनिशिंग आता है, ये बात का विशेष ध्यान रखेंगे। और एक गलती और अधिकतर लोग करते हैं वो है फ्रेंड्स गले में। तो फ्रेंड्स, जब भी आप ब्लाउज बनाएं तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर ये जो गले की जो पट्टी है इसको पलटी ना करें, हमेशा इसमें अलग से आप पट्टी लगाएं, इसको पलटी ना, चाहे आप कोई भी डिजाइन बनाएं। अगर आपका चौड़ा बॉर्डर है, देखिए फ्रेंड्स इस ब्लाउज में मैंने चौड़ा बॉर्डर लगाया हुआ है, गले में स्क्वायर गला है, उसके बाद भी मैंने इसमें पट्टी लगाया हुआ है। आप विशेष ध्यान रखेंगे, पट्टी लगाएं, पाइपिंग लगाएं या इसमें बारीक जो पाव इंच की तुरपाई पट्टी आती है वो लगाएं, लेकिन आपको गले में पट्टी आगे पीछे जरूर लगाना है। नहीं तो फ्रेंड्स इसमें भी दिक्कत क्या होती है, जब ब्लाउज पहनते हैं तो ये जो गला है ये प्रॉपर बैठता नहीं, स्ट्रेट नहीं रहता और ये ऐसे या फिर इस साइड से कहीं से भी गले में ये ऐसे पलटता है। आप देखे होंगे आमतौर पे जो जो बिगनिंग स्टेज में रहते हैं, कई लोग इसको डिजाइन बनाते वक्त इसको पलटी कर लेते हैं, तो ये गलती आप कभी ना करें। जब भी आप ब्लाउज बनाए तो गले में भी ये वाली पट्टी या फिर पाइपिंग जरूर लगाएं, इस बात को ध्यान रखें। और फ्रेंड्स एक चीज का ध्यान रखिए, जब हम ब्लाउज सिलते हैं तो देखिए ये कटोरी किस साइड मुड़ी हुई है, ये देखिए ये कटोरी, ये हमको ऐसे रखना है, यानी कि ये जो सिलाई है इसको हमको इस साइड दबाना है, इस साइड नहीं। इस साइड दबाने से भी कटोरी का जो शेप है वो प्रॉपर सही नहीं आता, इसका भी ध्यान रखेंगे। और ब्लाउज सिलते वक्त हर जगह में आपको आपको ऐसे नक्श से प्रेस करना है, इसका भी ध्यान रखेंगे, क्योंकि ये छोटी छोटी गलतियां रहती है जिससे कि हमको ब्लाउज बनने के बाद फिनिशिंग में कमी आती है। और एक चीज ध्यान रखेंगे, ये जो फ्रेंड्स ये जो पट्टी है, कटोरी का जो मोड़ है, इसको भी कई लोग यहाँ से काट देते हैं, तो ये भी ना करें। ये कटने से क्या होता है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ पर सबसे ज्यादा ब्लाउज में प्रेशर रहता है, तो यहाँ पर से सिलाई खसकती है या फिर कपड़ा भसकता है, तो इसका भी ध्यान रखेंगे आप कि इसको ऐसी ही रहिए। और एक चीज और बताना चाहूंगा मैं फ्रेंड्स, कई सब्सक्राइबर पूछते हैं सर आर्म होल, तो इस बात का ध्यान रखेंगे आर्म होल के फिटिंग के लिए भी ये बहुत जरूरी है। ये देखिए इसका ऐसा बैठा हुआ रहना, तो ये क्यों बढ़ता है, हमको नाखून लगा के हमको जो जोड़ है फ्रेंड्स, ये जोड़ यहाँ का, इसको इस साइड रखना है। ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए इस साइड रहना चाहिए। कई बार क्या होता है ये ऐसे हो जाता है, आप नाखून से प्रेस नहीं करते तो देखिए इसकी फिटिंग कैसी आती है, यहाँ से कभी उड़ जाएगा या फिर यहाँ से टेढ़ा मेढ़ा सिलाई दिखेगा। अब आप देखिए इसका जो सिलाई है कितना प्रॉपर दिख रहा है, कितनी फिनिशिंग दिख रही है। आपको हमेशा ब्लाउज को सिलते वक्त इसको ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर नाखून से हमको अच्छे से प्रेस कर लेना है, इस बात का ध्यान रखिए। फ्रेंड्स छोटी छोटी जो चीजें होती है ये ब्लाउज में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रहती है, तो हमको हर बातों का ध्यान रखते हुए ब्लाउज की स्टिचिंग करना है। क्योंकि अगर हम घर के कपड़े भी सिल रहे हैं या बुटीक है हमारा या किसी कस्टमर के कपड़े सिल रहे हैं, तो ये सब छोटी छोटी फिनिशिंग रहती है फ्रेंड्स जो कस्टमरों को अच्छी लगती है, और एक कस्टमर से दस कस्टमर बनते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे कि जो चीज मैंने बताया है आप ऐसी गलती ब्लाउज के सिलते वक्त ना करें। फ्रेंड्स कई बार क्या है, टाइम कम लगता है, इसकी वजह से हम कमर की पट्टी और गले का जो पट्टी है उसको हम पलटी कर देते हैं कि हेम करने का आवश्यकता नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स अगर हम छोटी छोटी चीजों को ध्यान रख के ब्लाउज स्टिच करेंगे तो हमारे कस्टमर बढ़ेंगे, हमारे ब्लाउज में फिनिशिंग अच्छी आएगी, हमारे ब्लाउज की फिटिंग बहुत अच्छी रहेगी, इस बात का ध्यान रखिए। तो फ्रेंड्स आज की आपको यह वीडियो कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए, और साथ ही साथ अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों को और अपने रिश्तेदारों को शेयर करें। तो मिलते हैं किसी ऐसी ही जानकारी भरे वीडियो में, जब तक के लिए take care, thank you for watching, जय हिंद।